बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे Chinese राइस की तरह super tasty soya fry rice. Birthday party या छोटे से कोई भी फंक्शन के लिए बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है। तो चलिए आजकल के यंग जनरेशन को ज़्यादा पसंद आने वाली veg recipe soya fry rice किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं।
सोया फ्राइड राइस बनाने के लिए यहाँ पर देखिए मैंने एक कप फुल भर के सोया वड़ी ली हूँ। ये वज़न में 100 ग्राम के आसपास है। तो ये आपको किसी भी किराना स्टोर में, किराने की दुकान पर या डी मार्ट वगैरह में मिल जाएगी। मैंने ये डी मार्ट से ख़रीदी थी। इसे Soya Chunks भी बोलते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें पानी डालेंगे, तो पानी को गर्म करके डालना है। कि देखिए ये कड़क होती है, गरम गरम पानी में जल्दी से भीग कर ये नरम हो जाते हैं। इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही गर्म पानी में छोड़ देंगे हम, उसके बाद इसे पकाना चालू करेंगे। ये देखिए 10 मिनट हो गए हैं और 10 मिनट के बाद आप देख सकते हो कि सोया वड़ी फूल कर अच्छे से डबल साइज़ में हो चुकी है और देखिए सॉफ्ट भी हो गई है। पहले कितनी छोटी साइज़ थी। अब हम क्या करेंगे, इसमें से सारा पानी जो है हाथों की मदद से निचोड़ कर निकाल लेंगे, क्योंकि आगे हम इसे फ्राई करने वाले तो तेल में जाकर पानी के छींटे हाथों पर ना उड़े। इसका पानी निकालना ज़रूरी है। तो अभी ये जो पानी हल्का हल्का गर्म ही है, मैं इसे इस तरह से हल्के हाथों की मदद से इसका पानी निकाल लूँगी। ये देखिए, और दूसरे बर्तन में रखते जाऊँगी। ये बहुत ही हेल्दी होती है, तो अपने घर पर ज़रूर बनाइए, बहुत टेस्टी लगती है। बनने के बाद ये प्रोटीन से भरपूर होती है और आजकल सभी बहुत शौक़ से खाते हैं। बाज़ार में भी देखिए सोया वड़ी की कोई भी रेसिपी बनती है ना, तो बहुत शौक़ से बच्चे हो या बड़े शौक़ से खाते। यहाँ पर देखिए सभी सोया वड़ी को मैंने दूसरे बर्तन में निकाल दी हूँ। ये अंदर से थोड़ी सी फीकी फीकी होती है, इसके लिए इसे टेस्टी और मसालेदार बनाने के लिए कुछ चीज़ें डालेंगे हम इसमें। तो सबसे पहले डाल देंगे हम नमक टेस्ट के हिसाब से। यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी पाउडर ले ली हूँ मैंने, इस तरह से फैलाते हुए डाल देना है। एक चम्मच है लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच ये धनिया पाउडर। यहाँ पर मैंने मैजिक मसाला ली हूँ, अगर ये नहीं है आपके पास तो इसकी जगह पर आप गरम मसाला पाउडर ले सकते हो। एक चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है।
एक पिंच इसमें ऑरेंज फूड कलर डाल रही हूँ मैं, तो ये ऑप्शनल है, इससे कलर अच्छा आएगा, इसके लिए बिल्कुल थोड़ा सा डाली हूँ मैंने, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हो। अब इसे ऊपर से क्रिस्पी करारा बनाने के लिए दो चम्मच मैं इसमें कॉर्नफ्लोर डालूंगी, इससे ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी करारी कोटिंग होगी। तो ये थोड़ा बड़ा चम्मच है तो दो चम्मच डालूंगी मैं। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर ना हो ना तो कॉर्नफ्लोर की जगह पर आप चावल का आटा भी ले सकते हो। और एक चम्मच मैंने यहाँ पर मैदा ली हूँ। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे हम, ताकि कोटिंग सोया वड़ी के ऊपर अच्छी तरह से चिपक जाए। तो अभी ये मैंने दो बड़े चम्मच पानी डाल दी हूँ, मिक्स करके देख लेती हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने सोया वड़ी के अंदर सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर ली हूँ और बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाली हूँ। इस तरह से आपने भी देखकर इसकी कोटिंग कर लेनी है। देखिए इतना ही पानी डाली हूँ। तो चलिए अब गैस की तरफ चलते हैं, इसे हमें फ्राई कर लेना है। सोया वड़ी को फ्राई करने के लिए मैंने तेल अच्छी तरह से गर्म कर ली हूँ। अब एक एक सोया वड़ी को हमें तेल में डालते जाना है। उससे पहले मैं मिला देती हूँ ऊपर नीचे, ताकि मसाला अच्छी तरह से इस पर लगा हुआ ही रहे। चलिए अब एक एक डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसे फ्राई करने में ना ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, सिर्फ इसकी जो कोटिंग है ना उसे ही हमें क्रिस्पी करारा करना है। तो तेल अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद गैस की फ्लेम हमें मीडियम करके फ्राई कर लेना है। इसे थोड़ी देर ऐसे ही फ्राई होने देंगे, उसके बाद ही उलट पलट करना है ताकि मसाले की कोटिंग निकले नहीं। तो यहाँ पर कढ़ाई में जितने आए उतने मैंने डाल दी हूँ। यहाँ पर एक से दो मिनट हो गया है, अब इसे हम पलटेंगे। माशाल्लाह देखिए कलर कितना बेहतरीन आ गया है हमारी सोया वड़ी पर। इस सोया वड़ी को ऐसे ही आप खाकर देखना, मसालेदार बहुत ही चटपटी सी बनकर तैयार होती है। ऊपर की लेयर इसकी बिल्कुल क्रिस्पी करारी हो जाए ना Manchurian की तरह, वहाँ तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो चार से पाँच मिनट ही लगते हैं और इसका टेस्ट आपको अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल फ्राई किए Manchurian की तरह ही लगेगा, क्योंकि जो भी मसाले डाले हैं ना हमने उससे बहुत ही चटपटा और टेस्टी ये सोया वड़ी बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए कितनी क्रिस्पी करारे दिख रहे हैं। बस इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी सारे सोया वड़ी को हम फ्राई कर लेंगे।
आप किसी भी तरह की चटनी, शेजवान चटनी या टमाटर केचप के साथ भी इसे ऐसे ही खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार लगता है। यहाँ पर सोया वड़ी की दूसरी बैच भी हमारी फ्राई हो गई है और आप देख सकते हो कि कितने अच्छे दिख रहे हैं ये। तो चलिए अब सोया फ्राई राइस किस तरह से बनाया जाता है तो वो भी दिखा देती हूँ। अब देखिए हमने सोया चंक्स को तो फ्राई कर लिया है, अब इसके फ्राई राइस बनाना है तो उसके लिए चाहिए चावल। तो मैंने यहाँ पर दो कप चावल को उबाल ली हूँ पूरी तरह से। जिस तरह से हम लोग बिरयानी के चावल उबालते हैं ना ज़्यादा पानी में और फिर छान लेते, उसी तरह से ये चावल मैंने पूरी तरह से पका ली। आप बचे हुए चावलों से भी बना सकते हो या फिर चावलों को उबाल कर भी बना सकते हो। अक्सर क्या होता है दाल चावल वगैरह बनाते हैं तो चावल बच जाते हैं ना, वो चावल से भी बना सकते हो। तो ये मैंने 400 ग्राम चावल उबाल कर रखी हूँ और इसे मैंने एक बड़े से बर्तन में डालकर ठंडा कर ली हूँ। तो चलिए अब फ्राई राइस बना लेते हैं हम। यहाँ पर मेरे पास देखिए बड़ी सी कढ़ाई है, जो Chinese वाले StreetFood में बनाते हैं ना, वही कढ़ाई ले ली हूँ मैंने। आपने अपने घर की कोई भी बड़ी सी कढ़ाई ले लेना। ये Manchurian हमने फ्राई किया था उसी का बचा हुआ तेल है, तो ये दो बड़े चम्मच मैं तेल डाल रही हूँ। अब इसमें डालना है हमें सबसे पहले अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची। तो Chinese आइटम में जो भी चीज़ें डाली जाती हैं, देखिए जैसे अदरक लहसुन, तो इस तरह से बिल्कुल बारीक बारीक काट कर डाला जाता है और थोड़ा सा ज़्यादा ही डाला जाता है। तो अदरक लहसुन का पेस्ट मत डालना, इस तरह से बारीक काट के डालना। ये डाल देते हैं हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदरक लहसुन बारीक कटा होता है ना, तो उससे खाने में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। बहुत इसे जलाना नहीं है, बस हल्का सा हम इसे सौटे करेंगे। अब मेरे पास शिमला मिर्ची थी तो ये ऑप्शनल है, अगर है तो ज़रूर डालें, वरना ना हो तो स्किप भी कर सकते हो। ये आधी शिमला मिर्ची है बारीक कटी हुई, और एक प्याज को भी मैंने बारीक बारीक काट ली, ये दोनों डाल देते हैं। और सभी चीज़ों को आपने देखिए तेज़ आंच पर ही फ्राई करना है ताकि सब्जियां हमारी नरम नहीं पड़े। थोड़ा सा उसमें क्रंची टेस्ट होता है ना, तो खाने में ज़्यादा अच्छा लगता है। अक्सर बच्चे लोग देखिए बाहर का खाना इसीलिए पसंद करते हैं StreetFood में, तो वो तेज़ आंच पर बनाते हैं तो सब्जियों का क्रंची टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो इसे बहुत ज़्यादा हमें लाल नहीं करना है, तेज़ आंच पर एक मिनट के लिए ही हम इसे फ्राई करेंगे। तो स्टेप बाय स्टेप एक एक सब्जियों को इसमें डालकर हमें पकाते जाना है, जैसे कि मैं आपको दिखाते जाऊँगी वैसा। यहाँ पर देखिए एक मिनट हो गया है, उसके बाद डालेंगे हम पत्ता गोभी। तो ये भी ऑप्शनल है, आपके पास जो भी सब्जी फ्रिज में पड़ी हो, जैसे कि मटर, गाजर, बीन्स, तो जो सब्जी हो वो डाल सकते हो। मेरे पास पत्ता गोभी पड़ी थी तो वो बारीक बारीक काट कर डाल रही हूँ मैं। इसे भी एक मिनट फ्राई करेंगे हम तेज़ आंच पर, और इसे भी नरम होने नहीं देना है, इसका भी क्रंची टेस्ट रखना है।
अब इसमें डाल देते हैं हम थोड़ी सी हल्दी पाउडर ताकि कलर बढ़िया सा आ जाए। और आधा चम्मच डाल रही हूँ मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दें, इससे कलर बढ़िया सा आ जाएगा हमारे Fried Rice में। अब इसमें फटाफट से डाल देते हैं हमारे चावल जो हमने बॉईल करके रखे हैं। ये देखिए एक एक चावल हमारा खिला खिला हुआ है। तो थोड़ा सा इसे बड़े से बर्तन में फैला देते हैं उबलने के बाद, तो अच्छे चावल हमारे खिले खिले रहते हैं। तो यहाँ पर मैंने पूरे चावल डाल दिए, आप अपने हिसाब से चावल ले सकते हो। तो देखिए चावल डालते टाइम पर गैस की फ्लेम मैंने धीमी रखी है ताकि नीचे से सब्जियां हमारी जले नहीं। अब फ्राई किए हुए सारे हम Soya Chunks डाल देते हैं इस टाइम पर। और तीखेपन के लिए हम एक चम्मच डालेंगे इसमें काली मिर्च का पाउडर। अब इसमें डालेंगे हम चार चम्मच रेड चिली सॉस जो Chinese वगैरह में डाली जाती है ना, तो वही डालना है। यहाँ पर मैंने एक चम्मच भर के डार्क सोया सॉस ली हूँ, इससे भी कलर और टेस्ट बहुत बढ़िया आ जाता है। और एक चम्मच इसमें वाइट विनेगर यानी सफ़ेद सिरका। ये देखिए सब्जियों के हिसाब से और चावल के हिसाब से मैं बिल्कुल थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ। अब यहाँ पर देखिए मेरे पास हरी प्याज फ्रिज में पड़ी थी तो उसे भी डाल रही हूँ, नहीं हो तो आप स्किप कर सकते हो, हरा धनिया भी डाल सकते हो। तो मैं आगे थोड़ा हरा धनिया भी डालूंगी, अभी थोड़ी हरी प्याज डाल देती हूँ। तो इसमें जितनी सब्जियाँ होगी ना उतना ज़्यादा ये टेस्टी बनेगा, क्योंकि ये वेज सोया फ्राइड राईस बना रहे हैं ना हम। सभी चीज़ों को चावलों के अंदर अच्छी तरह से दो चम्मच की मदद से मिला लेते हैं हम। माशाल्लाह देखिए कितना बेहतरीन दिख रहा है अभी से, ये खाने में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनके तैयार होता है। दो तीन मिनट के लिए हम तेज़ आंच पर चावल की भुनाई अच्छे से करेंगे ना तो सारे मसालों का फ्लेवर हमारे चावलों में अच्छा सा आ जाता है। ये देखिए यहाँ पर देखिए तीन से चार मिनट हो गए, मैंने तेज़ आंच पर सभी चीज़ों को अच्छी तरह से इसकी भुनाई कर ली हूँ। और आप देख सकते हो माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त हमारा ये Soya Chunk Fry Rice बनकर तैयार हो गया है। अब लास्ट में मैं इस पर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दूंगी। ये थोड़ी सी हरी प्याज भी डाल रही मैं, इसका कच्ची का भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये देखिए कितना ज़बरदस्त सुपर टेस्टी ये हमारा soya chunks veg fried rice बनकर तैयार है। आप भी अपने घर में बनाएं, अपनी फैमिली के लिए बनाएं, अपने हस्बैंड के टिफ़िन बॉक्स में भी आप दे सकते हो, या फिर कोई मेहमान आया हो ना तो भी ये Fried Rice को बना सकते हो, बचे हुए चावलों से बना सकते हो। अक्सर मेरे घर में दाल चावल के बाद दाल चावल बनाती हूँ तो चावल बच जाते हैं, तो मैं इसी तरह से अंडा राइस, Fried Rice, अंडा पुलाव या फिर इस तरह से Manchurian Fried Rice, ऐसे Soya Chunk Fry Rice बना ही लेती हूँ। तो आप भी चावल बचे या फिर आपको स्पेशल बनाना हो तो ये Soya Chunk Fry Rice को आप ज़रूर बनाएं अपने घर पे, बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। ये देखिए, अगर आपके घर में बच्चों की Birthday Party हो या छोटा-मोटा फंक्शन हो ना, तो भी आप ये Soya Chunk Fry Rice को ज़रूर बनाइएगा। सभी बहुत पसंद करेंगे इसे और बहुत ही शौक से खाएंगे। उन्हें बिल्कुल ऐसा लगेगा कि जैसे आपने Manchurian Fried Rice बनाया है, तो बिल्कुल ये Manchurian Fried Rice की तरह लगते हैं। ये देखिए, एक तोड़कर भी दिखा देती हूँ मैं आपको। ये देखिए, पहले तो देखिए ऊपर से कि कितना टेस्टी दिख रहा है, कलरफुल एकदम, और ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी करा रहा है। अंदर से भी तोड़कर दिखा देती हूँ। ये देखिए, अंदर से बहुत ही ये सॉफ्ट होता है, बिल्कुल चिकन या फिर आपको Manchurian की तरह इसमें टेस्ट आएगा। ये देखिए कितना ज़बरदस्त लगता है।
Dawat या Party के लिए आपको बनाना हो तो सिल्वर बॉक्स में पैक करके मेहमानों को दोगे तो आपकी Dawat में चार चांद लग जाएंगे। आज की Chinese style veg soya fry rice की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।